प्रिय मित्रों, हमारे स्पाइस n' Mix वाले रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे sesame peanut chicken. तो बिना बकबक किए हम रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं।
इस रेसिपी के लिए हमें लगेगा लाल मिर्च। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, तीन मिर्ची लिए ली है मैंने। आप आपके कन्वीनियंस के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो। इसके अंदर के बीज निकाल दिए हैं मैंने, deseeded है। इसे मैं अराउंड पाँच मिनट तक बॉईल करूँगी जब तक ये सॉफ्ट नहीं होता। उसके बाद निकाल के इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। इस रेसिपी के लिए हमें लगेगा chicken broth. जो हम चिकन कुक करने वाले हैं, जिस जो रेसिपी में यूज़ होगा, उसमें से मैंने कुछ पीसेस निकाल दिए हैं, कढ़ाई में रखा है और मैंने दो कप पानी डाला है। जब तक इसमें एक उबाल नहीं आता तब तक हम इसे पकाएंगे और जैसे ही उबाल आएगा हम इसके पानी को सेपरेट करके रख देंगे पीसेस से। आप देख सकते हो हमारा जो red chilli है, कश्मीरी रेड मिर्ची है, वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसे गैस से उतार देंगे और बाजू में ठंडा होने के लिए रख देंगे। टाइम फॉर सम रोस्टिंग। यहाँ पे मैंने लिया है चार टोमेटो, एक रफली chopped अनियन, दो मिर्ची, हरी मिर्च, कुछ garlic के cloves लिए हैं, तीन तेज़पत्ता लिया है, एक दालचीनी, एक दगड़ फूल, आ, कुछ काली मिरी और एक लौंग। अब इन सबको मैं अच्छे से, जब तक ये सॉफ्ट नहीं होता तब तक अच्छे से रोस्ट करके लूँगी। हमारा chicken broth रेडी हो चुका है, उबाल आ चुका है इसमें। अब हम इसे गैस से उतार कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर टोमेटो रोस्ट होने के लिए ज़रा टाइम लेगा, तो हम बाकी जो ingredients है इसके अंदर वो निकाल कर साइड में रख देंगे और टोमेटो को हम ज़रा थोड़ी देर ज़्यादा तक हम इसे रोस्ट करेंगे, because ये हमने होल tomatoes लिया है तो पकने में ये दूसरी ingredients के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा समय लेगा। इस स्टेज पर आपको समझेगा कि हमारा टोमेटो अच्छे से कुक हो चुका है, तो हम इसे गैस से उतार कर बाजू में ठंडा होने के लिए रख देंगे। इस रेसिपी के लिए हमें लगेगा half cup of roasted peanut. इसे हमने अच्छे से रोस्ट करना है। ये है two tablespoon of sesame तिल, वाइट तिल है, और ये वो आ, कश्मीरी मिर्ची है जो हमने शुरुआत में अच्छे से बॉईल करके रखा था। ये सारे रोस्टेड ingredients है। इसके साथ ही मैंने लिया है वन फोर teaspoon ऑफ चीनी, teaspoon है, और नमक स्वाद अनुसार रहेगा। सो, इन सबको हमें अच्छे से ग्राइंड करके लेना है। इसके साथ ही हमने वो टोमेटो भी ऐड करना है जो हमने अच्छे से एकदम अच्छे से बॉईल करके रखा हुआ है। सो, हमें ये सारे ingredients को अच्छे से ग्राइंड करना है एकदम फाइन पेस्ट में। ये ग्राइंड करने के लिए हम नॉर्मल वाटर यूज़ नहीं करेंगे, जो हमने chicken broth बना के लिया है वो यूज़ करके हम इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पे मैंने पैन लिया हुआ है, इसमें मैंने डाला है टू teaspoon ऑफ ऑयल और फाइनली chopped अनियन जो मैं गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सौते कर लूँगी।
हमारा अनियन अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम हमारा पिसा हुआ मिक्सचर डालेंगे। इस Gravy का कंसिस्टेंसी को हमें ज़्यादा गाढ़ा या ज़्यादा पतला नहीं करना, एकदम मीडियम होगा। इसे हम अभी एक उबाल आने तक अच्छे से कुक कर लेंगे। आप देख सकते हो हमारे Gravy में उबाल आ चुका है। At this stage we will add our chicken. Chicken add करने के बाद हम इसे ढककर पका लेंगे। तब तक पकाएंगे लो फ्लेम पर जब तक हमारा chicken अच्छे से पक नहीं जाता। So guys, you can see our chicken is ready over here. So, uh, this peanut sesame chicken is really amazing to taste. आप एक बार इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा and I am damn sure you will really like it. Uh, इसमें ज़्यादा ingredients की वैसे भी ज़रूरत नहीं है। All the ingredients always present in our house, so please do try this at home and let me know in the comment section as to how it has turned out. Thanks a lot guys for watching this video.
इस recepie को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये recepie पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशंस मिले।